हलो दोस्तो आप सबका स्वागत है आपके अपने चानल में दोस्तो आज मैं आप सबके लिए बहुती मैद्वपुन टॉपिक लेके आई हूँ आज मैं आप सबको बताने वाली हूँ कैसे घरेलून उसको से आप अपने मुटापे को कम कर सकते हैं और पेट की सूजन को खत्म कर सकते हैं दोस्तो मुटापा और पेट का सूजन बहुत ही बड़ा समस्या है इसके लिए आप बहुत सारी दवाईयां भी खाते हैं जिसकी वज़े से आपको मुटापे की साथ साथ किड्नी की समस्या भी हो जाती है दोस्तो और नियमित खाना खाने से आपको मोटापे का सामना करना पड़ता है और पेट की सूजन का भी सामना करना पड़ता है अगर आपको मोटापे की समस्या है या पेट में सूजन की समस्या है तो इसके लिए आपको कबज, गैस जैसी परिशानियों का भी सामना करना पड़ सकता है दोस्तो अगर आपको इन सब समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है तो आप सबसे पहले नियमित भोजन लेना शुरू कर दें ऐसा करने से आप अपनी समस्या से लगभग 30% छुटकारा पा सकते हैं इसके लावा आज मैं आपको बताने वाली हूँ ऐसे घरेलू उपचार जिसके इस्तमाल से आप बहुत जल्द मुटापे से छुटकारा पाते हैं साथ ही पेट की सूजन जैसे समस्या से भी छुटकारा पाते हैं दोस्तो इसके लिए आप सौप की चाय पीए यानि सौप का चाय अगर आप पीते हैं तो आप बहुत जल्दी पेट की सूजन को कम कर सकते हैं और साथ ही अपने शरीर के चरबी को कम करके अपने आपको पतला कर सकते हैं इसके लिए आप सौप को अच्छी तरह पीस कर पानी की साथ बॉयल करें इसे कम से कम 10 मिनट के लिए बॉयल करें जब यह अच्छी तरह बॉयल हो जाए तो अब इसे चान कर जो पानी बचा है उसका स्तमाल करें आप चाहें तो इसमें शेहत का स्तमाल कर सकते हैं लेकिन अ अपने बाई तरफ लेट के सांस ले लंबी लंबी सांस ले ऐसा करने से पेट की सूजन में बहुत जल्द राहत मिलती है और दर्द भी कम होता चला जाता है इसके साथ साथ आप अपने डेली रूटीन में 30 मिनट के लिए पैदल चलना एड़ कर लीजे अगर आप रोजाना 30 मिनट तक पैदल चलते हैं तो इससे आप बहुत जल्दी अपने मोटापे को घटा सकते हैं और पेट की सूजन को भी कम कर सकते हैं इसके साथ साथ आप गेहूं दूद और कम नमक कर स्तमाल करके भी इन समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं दोस्तों अजवाइन जीरा और छोटी हल्ड काला नमक को इन सब को मिलाकर समान मात्रा में पाउडर बनाकर खाने के बाद एक चमच पानी के साथ लेते हैं तो इससे भी आप अपने पेट की सूजन को कम कर सकते हैं और अपने शरीर के चरवी को कम करके अपने आपको पतलक कर सकते हैं लेकिन दोस्तों और आपको मुटापे से छुटकारा नहीं मिल पाता आप अपने खाने के बीच में तीन घंटे का अंतराल जरूर रखें अगर आप तीन घंटे के डिफरेंस में खाना खाते हैं तो इससे आपके शरीर को आवश्यक प्रोटीन प्रचूर मात्रा में मिलेगा जिससे आप स् फल का अस्तमाल ना करें फल ना खाएं ऐसा करने से आप बहुत जल मुटापे से छुटकारा पाते हैं और पेट की सुजन से भी छुटकारा पाते हैं खाना खाते वक्त खाने को चबा कर खाएं ऐसा करने से भी आपको पेट की सुजन से छुटकारा मिलता है और इससे आप मात्रा में मिलाकर लपियें ऐसा करने से आपको पेट की सूजन से छुटकारा मिलता है और आपके शरीर के मोटापे को भी कम करता है आपके शरीर में जमी चर्वी कम हो जाती है और आप बहुत जल्द पतले हो जाते हैं तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो की घरेलू नुसक को और मोटापे को कम कर सकते हैं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परेशानी का हल ढूंट रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमार परिशानियों को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए फिट रहे हल्दी रहे खुश रहे तैंक यू